एस्ट्रो लवर्स जोतिश सूत्र को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल आइकॉन दबाईए हमारे लेटिस्ट वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए हम चक्र ज्यान के बारे में बात करेंगे चक्र यानी जीवन के पहिये जब पहिये अलाइंड होंगे तबी हमारे जीवन की गाड़ी सही तरीके से चलेगी हमारे शरीर में प्रमुख साथ चक्र है ये base of the spinal cord से लेकर top of the crown पर स्थित है हम बात करेंगे सहस्तरहाल चक्र के बारे में ये crown चक्र हमारे top of the head पर स्थित है इस चक्र में हजार petals का lotus है ये पचास पंगडियों वाले लोटस, एक के उपर एक, बीज की मात्रा में सिस्ष है इस चक्र का ग्रह है राहू, इसका मंत्र है नंग, इसके उपर शिव का निवास है ये चक्र हमें जीवन के बारे में संपूर्ण ज्यान देता है इस चक्र की basic quality है, to interpret and to know आज आपके जीवन में जो कुछ भी होता है, उसके अंदर एक meaning नहित है आपको ईश्वर को ट्रस्ट करना पड़ेगा, कि हर चीज का जो meaning है, वो आपके बहतर के लिए है It is for your benefit Crown Chakra is your connection with Divine Grace It is your connection with God जैसे मूलाधार का connection है मा से, कुंडलिनी से, भूमी से वैसे ही Crown Chakra का connection है शिव से, जो आपके परम पिता है आज Crown Chakra के connection से हमें realize होता है हम केवल एक आत्मा नहीं है, हम परमात्मा का ही स्वरूप है आज एक इनसान में जो इनसानियत आती है जो feeling of gratitude आता है, जो feeling of compassion आता है वो Crown Chakra से आता है आज ये Crown Chakra कब बंध होता है? ये बंध होता है जब एक इनसान का रिष्टा अपने परम पिता से तूटता है जब एक इनसान भगवान पर विश्वात खो देता है आज अगर एक इनसान के जीवन में कोई ऐसी situation आई जिसको वो accept नहीं कर पाया उसका meaning नहीं समझ पाया कि मेरे साथ ये क्यूं हुआ तो उसका Crown चक्रबंध हो जाता है because of trauma दूसरा कारण है जब किसी के जीवन में बार-बार Hopelessness आती है जब जीवन उसके अनुकूल उसको नहीं लगता है तो वो जीवन में आशा छोड़ देता है और आशा छोड़ना मतलब Crown चक्रबंध इसका तीसरा कारण है Discontentment आज आपके जीवन में अगर Discontentment है आप संतुष्ट नहीं हो तो ये चक्रबंध रहेगा जब दोस्तों ये पुरा ब्रह्मान ही आपका है आपकी इश्वर स्वरूप हो तो फिर Discontentment कैसे हो सकती है ये चक्र आपको दिखाता है कि आपका Physical और Non-Physical रेल्म connected है आप ही परमात्मा के स्वरूप हो जिस परसन का Crown चक्र ओपन रहता है वो परसन जीवन में Contented होता है Grateful होता है वो बड़ा Wise होता है उसको जीवन के यथार्थ के बारे में ज्यान होता है ऐसा परसन मानपता के लिए कारे करता है और जिसका Crown चक्र ब्लॉक होता है वो परसन डिसिलूजन होता है Confused होता है Ungrateful होता है और Discontented होता है Crown चक्र आपके Brain से रिलेज्टेट है ये चक्र बंध होने से Brain Disorder होता है जैसे Cezophenia Any Kind of Brain or Nervous Disorder ये चक्र आपके Skin को भी गवर्न करता है क्योंकि इसका तत्व है Light इसका Element है Thought तो Skin की जो घंबीर बिमारिया होती है जैसे Sores, Leukemia ये Crown चक्र के Blockade से होती है आज किसी को अगर Migraine है तो Migraine भी Crown चक्र के Blockade से होता है Crown चक्र जिखाता है कि आपकी विचार Free होने चाहिए They should be Free and Liberated अगर आपकी सोच Liberated नहीं है तो Crown चक्र ब्लॉक होगा आज अगर किसी की सोच बांदी गई हो Because of Lack of Education Because of Superstition Because of Control कहीं न कहीं उसके उपर मान्यताएं और विचार धाराएं Impose की गई है जब इंसान जिंदगी से खताश हो जाता है आशा छोड़ देता है तो ये चक्र बंद हो जाता है आज अगर ये चक्र ओपन रहता है तो आपके जीवन में Abundance आता है Wealth आता है आपके जीवन में इश्वर की क्रपा रहती है और आपके जीवन में इश्वर आपको Direction दिखाता है आपको अपना रास्ता Clear दिखता है और आपको अपने पत पे हर जगह से समर्थन मिलता है मैं आप सब का धन्यवाद करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप सब ये जीवन में ये चक्रों के Lessons को उतारेंगे और लाग प्राप करेंगे अब देखिए इंडिया के Best Astrology Expert पूरे वीडियोस देखने के लिए Google Play Store पर डाउनलोड करें Astrology TV आप Amazon Fire Stick पर डाउनलोड करें Astrology TV आप Airtail DTH पे सब्सक्राइब करें Astrovani चैनल Dish TV और D2H पे सब्सक्राइब करें जोतिश दुनिया